बर्सों हो गए स्कूल चलाते लेकिन ऐसा एक्जाम न देखा न सुना सब कुछ आउट उफ सिलिबस था सर फोन से पढ़ा तो लेगे लेकिन फोन रखेंगे कहा हमारे यहाँ इंटरनेट कहा है सर सर सैलरी मिल जाती तो ऐसे कई सवाल बीना जवाब सामने आने लगे दूसरी तरफ बच्चों के घर स्कूल बन चुके थे और माबाप मॉनिटर बच्चे तो स्कूल जाने रहे इतनी फीस किस बात की कम से कम आधी फीस माफ होनी चाहिए नहीं पढ़ाना हमें अपने बच्चों को यहां एसे में स्कूल चलाना आसान न था हमेशा एक्जैम लेने वाले को अब एक्जैम देना था पर सवाल था बच्चों के भविश्य का और यह सवाल कठिन जरूर था पर आउट ओफ सिलिबस बिलकुल नहीं था सर्थ हमारे बच्ची यही बढ़ेगे गुद मॉर्निंग चिल्डरेंग गुद मॉर्निंग सार कुछ थे फ्रंट लाइन वर्कर्स और कुछ फ्यूचर लाइन वर्कर्स आउ मिलकर हर स्कूल चलाने वाले को सलाम करें जिनोंने इस कठिन वक्त में भी अपनी जिम्मेदारियों को नहीं छोड़ा